आज मैं आपको एक होती खुबसूरत जगह के बारे में बताऊंगी आप इस वीडियो को प्लीज पूरा देखें और अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो आप प्लीज वीडियो को लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें तो चलिए अब हम राष्टपतीबवन के अंदर है और यहां पर आपको जाने के लिए आपको गेट नमबर 35 से एंट्री करनी होगी यहां है राष्टपतीबवन का गेट नमबर 35 और यहां पर आने के लिए आपको सेंट्रल सेक्रेटरियेट के गेट नमबर 2 से एवजिट करना है वहां से व आने के लिए आपको online registration करना होगा इनकी site से और यहाँ पर offline registration भी हो जाता है registration के थुरू आपको slot book करना पड़ेगा और उसी slot में आपकी entry होगी यह garden हर साल एक महिने के लिए फेब की महिने में open किया जाता है और हर Monday को यह garden close रहता है यहाँ पर entry timing सुबर 10 बजे है और शाम को 5 बजे तक यह खुला रहता है लेकिन आपको entry करने के लिए आपको शाम को 4 बजे से पहले जाना होगा उसके बाद entry close कर दी जाती है इस garden में आप अंदर अपना mobile phone ले जा सकते हैं water bottle ले जा सकते हैं लेकिन आपके पास अगर camera है बड़ा bag है, trolley bag है तो वो आपको entry gate पर locker room में submit करना होगा और eatable item है तो वो भी अंदर allow ने करते हैं उसे आपको बाहर locker room में सबको submit करना होगा यह garden लगबग 15 एकर में फैला हुआ है जिसको अलग-अलग section में बाटा गया है हर section में आपको अलग-अलग तरीके के पीड पौदे और फोल देखने को मिलेंगे यहाँ पर एक 200 साल पुराना शेशम का पीड भी है यहाँ पर एक bonsai garden है जहाँ पर आपको अलग-अलग तरीके के bonsai plant देखने को मिलेंगे यहाँ पर 120 से ज्यादा प्रकार के गुलाब के पौदे हैं यहाँ पर tulip garden है और यहाँ पर आपको बीच में एक musical fountain भी देखने को मिलेगा जो बहुत ही खुबसूरत है मैं आपको इस वीडियो के खुरू एक और information देना चाहूंगे जब ही आप आए तो कोशिस करें आप Saturday Sunday को नहीं आए अगर आपके पास वक्त है वक्त की कमी नहीं है तो आप किसी और दिन आने की कोशिस करें यह वीडियो भी Sunday को शूट किया गया है आप दीट सकते हैं कितना रश है आप ठीक से इस जगों को enjoy नहीं कर सकते हैं यखीन मानिये यह जगे इतनी खुब सूरत है कि आप यहाँ पर 3-4 घंटे भी बहुत अराम से enjoy कर सकते हैं लेकिन उस दिन इतना रश था कि एक मिनट भी महाँ पर रुपनी नहीं दिया जा रहा था बस आपको चलते जाना था चलते जाना था बहुत ही ज्यादा रश था आप यह बीच का जो open area देख रहे हैं यहाँ पर आपको जाना इलाओ नहीं है side में walking lane बनाए गए हैं जिसके थ्रू ही आपको गुमना है पुरे पार को और आपको अंदर बिल्कुल नहीं जाना है तो side के lane को follow करते हुए आप इस पूरी garden को गुम सकते हैं आप देख सकते हैं हर flower की आगे qr code है जिस qr code को आप अपने mobile से scan करके उस plant के बारे में उस flower के बारे में सारे information आप ले सकते हैं और अगर आपको ये नहीं आता है तो आप वहाँ पर हर जगा staff खड़े मिलेंगे आप उन से भी पूछ सकते हैं वो भी आपको information बता देंगे कि ये कौन सा plant है इसका use क्या है क्योंकि यहाँ पर different तरीके के plants लगाए गये हैं कुछ medicinal property वाले भी plants यहाँ पर लगाए गये हैं जिनका medical science में बहुत ही ज़्यादा योज होता है मैं इस दिन रश की वज़े से हर area को cover नहीं कर पाई क्योंकि रश इतना ज़्यादा था कि आप दोनों side के video बनाना possible नहीं था जिस side आप हैं उस side के ही आप video बना सकते थे देख सकते थे आप दूसरे side जाना possible नहीं हो पा रहा था भीड बहुत ज़्यादा थी आप खुद video में देख सकते हैं कि लोग कैसे चल रहे हैं बिल्कुल मतलब वो क्या होता है रेल गाड़ी बस रेल गाड़ी बन गए थी उस यहां जो एरिया आप देख रहे हैं यहां पर बहुत ही सुन्दर सुन्दर गुलाब के पौदे लगाए गयते हैं यहां पर 120 तरीके के गुलाब के पौदे हैं लगबद तो आप देख सकते हैं यह पूरा section गुलाब के पौदे से बहा था बहुत अलग अलग तरीके के रं झाल झाल यह एरिया इस गार्डन का लाश्ट सेक्शन था और यह बहुत ही खुबसूरा था राउंड शेप में था बीच में एक फॉंटेन और किनारे किनारे तरह तरह के फूल लगाए गया तो जो उसकी खुबसूरती को और भी ज्यादा बढ़ा रहे थे यहां से आगे जाने पर आपको एग्जिट गेट मिल जागा और एग्जिट गेट से निकलते ही अगर आपको को इनफोर्मेशन चाहिए तो आप कॉमेंट सेक्शन में पूस सकते हैं मुझे उम्मीद है कि आपको मेरा वीडियो पाप अच्छा लगा होगा प्लीज कॉमेंट में अपना एक्स्पिरेंस शेयर करें कि आपको मेरा वीडियो क्यासा लगा तब तक के लिए बाबाई टेक के लिए अडेमी शोगा